हेलो दोस्तों, आप सभी का ClassNR में स्वागत है। I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे और खुश होंगे और अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहे होंगे। सो, आज का जो टॉपिक है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक में से एक है, ठीक है। जो लोग आईटीआई की तैयारी कर रहे हैं, it means जो लोग आईटीआई पढ़ रहे हैं, उन लोगों के लिए तो ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ठीक है। सो, चलो देर ना करते हुए हम लोग वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो, आज का जो जो टॉपिक है वो है what is NIMI application, ठीक है, कि NIMI Application है क्या, ठीक। इसके बारे में बहुत से लोग मुझसे पूछ रहे थे कि आखिर सर ये है क्या, इसको कैसे हम लोग यूज़ कर सकते हैं। सो, आज का जो वीडियो है वो इसी के ऊपर पूरा बेस्ड है, ठीक है। आज हम लोग यही सीखेंगे कि ये एप्लीकेशन क्या है और इसका यूज कैसे किया जाता है, ठीक है। सो चलो, सो, यहाँ पर आपको लोग को दिख रहा होगा मॉक टेस्ट लिखा हुआ है। तो ये कैसा एप्लीकेशन है, एक मॉक टेस्ट वाला एप्लीकेशन है। अब ये मॉक टेस्ट क्या होता है, जिनको पता है वो उनके लिए गुड लक, जिन्हें नहीं पता है चलो देखते हैं क्या होता है ये। सो, सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि NIMI Application है क्या। तो NIMI Application जो है, निमी का जो फुल फॉर्म है वो क्या है, वो है नेशनल इंस्ट्रक्शनल मीडिया इंस्टीट्यूट, ठीक है। और इस एप्लीकेशन को डेवलप किया गया है आपका चेन्नई के द्वारा, ठीक है, चेन्नई के द्वारा इसे डेवलप्ड किया गया है। और ये क्यों यूज किया जाता है, इसे इसे यूज किया जाता है मॉक टेस्ट के लिए, ठीक है। मॉक टेस्ट के लिए इसे क्या किया जाता है, यूज किया जाता है। और ये इसे कौन यूज कर सकता है, तो इसे यूज कर सकते हैं सभी ट्रेड के लोग, ठीक है। आईटीआई में जितने भी ट्रेड्स होते हैं सारे ट्रेड्स वाले इसे क्या कर सकते हैं, यूज कर सकते हैं, ठीक। तो आखिर इन्होंने NIMI Application बनाया, मॉक टेस्ट के लिए बनाया, सारे ट्रेड वालों के लिए बनाया, लेकिन बनाया क्यों, क्या रीजन था इन लोगों को एक एप्लीकेशन बनाने का। सो, इसका एक सिंपल सा आंसर है, ठीक है, बहुत ही सिंपल सा आंसर है। जैसा मैंने पिछले वीडियो में भी बताया था कि जो एग्जाम जो होता है आईटीआई के जितने भी एग्जाम अब होने वाले हैं वो सारे एग्जाम्स कैसे होने वाले हैं, आपका ऑनलाइन होने वाला है, ठीक है। आपके अब सारे एग्जाम्स कैसे होंगे, ऑनलाइन ही होंगे, ठीक। तो ऑनलाइन जो आपका एग्जाम होगा उसके लिए हमें क्या, उसकी तैयारी के लिए, ताकि आप उसको क्या कर सके, आपके लिए एक नया मत हो जाए, एक नया आ, नया कहना चाहिए, नया एक्सपीरियंस मत हो जाए। तो इसीलिए नीमी यानी कि national instruction media institute Chennai के द्वारा इसे डेवलप किया गया ताकि आप क्या कर सके, आप एक प्रैक्टिस कर सकें, उसको आप प्रैक्टिस करें, आप उसका test दिलाएं। test दिलाएंगे तो क्या होगा, आपको एक आदत हो जाएगी कि हाँ पेपर ऐसा होता है, और उसे आ, उसके उससे आप क्या रहोगे, एक ज़्यादा आपका पेपर अच्छा जाएगा, ठीक है। तो इसलिए ये एप्लीकेशन बनाया गया है, ठीक। तो चलो इसे समझते हैं कि आखिर ये कैसे इसे use kiya jata hai। तो देखो, इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल करने के लिए या फिर इस एप्लीकेशन को use करने के लिए आपको कोई अलग से कंप्यूटर या कुछ नया इक्विपमेंट लेने की जरूरत नहीं है। आप सभी के पास जो एंड्रॉयड फ़ोन होगा, ठीक है, एंड्रॉयड फ़ोन कहने का मतलब है जो टच स्क्रीन वाले फ़ोन है ना। देखो <clears throat> आप अगर नहीं समझ पा रहे हैं कि एंड्रॉयड फ़ोन किसको बोलते हैं, बहुत ही सिंपल है, जो टच स्क्रीन होता है वही होता है एंड्रॉयड फ़ोन। जनरली वही टच स्क्रीन वाले फ़ोन ही एंड्रॉयड फ़ोन है आजकल जो भी मार्केट में जो आता है, ठीक है। सो uh, उस फ़ोन को, उस फ़ोन के हेल्प से आप इसे use कर सकते हैं। तो कैसे use करना है, कहाँ से मिलेगा एप्लीकेशन, तो आप इसे कहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, आप इसे प्ले स्टोर से आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। प्ले स्टोर, ठीक है, गूगल का प्ले स्टोर होता है, वहां से आपको ये मिल जाएगा, ठीक। वहां से आप इसे इंस्टॉल कर लीजिएगा। आपको इसका लिंक मैं अपने डिस्क्रिप्शन में भी मैं डाल पोस्ट कर दूंगा, ठीक है, ताकि आपको एक आसानी हो इस इसे डाउनलोड करने के लिए, ठीक है। नहीं तो आप गूगल प्ले स्टोर में जाइए, आप नीमी टाइप कीजिए, आपको बड़ी आसानी से ये एप्लीकेशन मिल जाएगा, ठीक। जैसे ही आप ये एप्लीकेशन अपने मोबाइल पे आप डाउनलोड कर लेंगे यानी इंस्टॉल कर लेंगे, वैसे ही वैसे ही क्या होगा, आपके मोबाइल पे ये ये ऑन हो जाएगा। तो ऑन होने पर ये कैसे शो होगा, इसका जो इंटरफेस है वो कुछ इस तरीके से शो होगा, ठीक, इस तरीके से शो होगा। फिर इसके बाद क्या होगा, दो या तीन सेकंड का आपका एक वीडियो वीडियो चलेगा जो कि उसके लोगों को शो करेगा, ठीक है। उसके बाद उसके बाद आपके स्क्रीन में कुछ इस तरीके से ये आपका दिखाई देगा, ठीक है। ये आपका स्क्रीन में ये इस तरीके से ये इंटरफेस दिखाई देगा, जहां पर ये लॉगिन ये ऐसा लिखा हुआ रहेगा, और ये इस पेज की सहायता से आप क्या कर सकते हो, आप इस एप्लीकेशन में लॉगिन हो सकते हो, ठीक है। अगर आपने पहले से इस एप्लीकेशन को रजिस्टर्ड किया होगा तो आप इसे यहाँ से लॉगिन हो सकते हो, ठीक। अब ये लॉगिन क्या होता है, साइन अप क्या होता है, ये तो बच्चों मुझे नहीं लगता कि आप लोग को समझाना पड़ेगा, सब इंस्टाग्राम के ज़माने के बच्चे हो, सबको मालूम है सब चीज़ें, ठीक है। फिर भी जिनको नहीं पता मैं उनके लिए बता देता हूँ। लॉगिन मतलब होता है कि आप क्या कर सको, आप इसमें एंट्री कर सको, ठीक है, एंटर कर सको, ठीक। और यहाँ पे एक ऑप्शन है साइन अप, ठीक है। साइन अप मतलब क्या होता है, जो कि नए।
जो यूज़र होते हैं, नए स्टूडेंट जो होते हैं, वो लोग क्या कर सके, अपना नया Registration कर सके, ठीक। तो अभी तक तो हम लोग इसमें रजिस्टर्ड है नहीं, हम लोग तो नए हैं, तो नए हैं तो हम लोग को कौन सा ऑप्शन क्लिक करना पड़ेगा, हम लोगों को ऑप्शन क्लिक करना पड़ेगा ये वाला, ठीक है। हम लोग ये साइन अप ऑप्शन पे क्लिक करना है, ठीक है। तो नया Registration के लिए आप किस पे क्लिक करें, साइन अप ऑप्शन पर क्लिक करें। जैसे ये साइन अप ऑप्शन पे क्लिक करोगे वैसे ही क्या होगा, आपके स्क्रीन पे कुछ ऐसा इंटरफेस दिखाई देगा, ठीक है, ये ऐसा। अब इसमें क्या है, इसमें ये लिखा हुआ है क्या, CTS student, CITS, apprentice and trainer. आपको इनमें से कोई एक ऑप्शन को क्या करना है, सेलेक्ट करना है, ठीक है। तो चलो इन ऑप्शंस को समझ लेते हैं। ट्रेनर मतलब क्या होता है, जो कि ट्रेनिंग देता है, यानी कि आपके जो टीचर्स होंगे वो लोग इस ऑप्शन को क्लिक करेंगे। अप्रेंटिस, जो लोग आ, किसी कंपनी में या किसी इंडस्ट्री में जाके जॉब कर रहे होंगे, इट मीन्स उन लोग अप्रेंटिस हैं, ट्रेनिंग का काम कर रहे होंगे, तो वो लोग वो लोग यहाँ पर से इस ऑप्शन को क्लिक करेंगे। और ये जो है ये CTS स्टूडेंट और ये CITS स्टूडेंट, ये दो ग्रुप होते हैं, तो इन दो ग्रुप के स्टूडेंट्स इस पे क्लिक करेंगे, ठीक है। तो आप जिस ग्रुप से बिलोंग करते हैं आप उस ग्रुप को क्या कर, आप उस पे क्लिक करना। अगर आपको ये नहीं पता कि आप CTS से बिलोंग करते हैं या CITS से बिलोंग करते हैं, तो आप इन्हें इन ऑप्शंस को क्लिक करके आप देख सकते हैं। अगर आपका ट्रेड इस पे मिल गया तो आप उस आप उस ट्रेड को क्या करें, सेलेक्ट करें और आप आगे बढ़ जाएं, ठीक है। क्लियर है सबको? इसके बाद हमको क्या करना है, जैसे मान लीजिए आपने अपना ट्रेड सेलेक्ट कर लिया, ट्रेड जैसे ही सेलेक्ट करोगे वैसे ही क्या होगा, वैसे ही स्क्रीन पे आपको ये अगला पेज आपको दिखाई देगा, ठीक है। इस पेज में आप ये देख रहे होंगे ये कुछ Registration पेज जैसा है, ठीक है। यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको अपना नाम, अपना email ID, valid email ID, ठीक है। ऐसा नहीं कि जो ईमेल आईडी बंद हो ऐसा ऐसा आपने लिख दिया, नहीं नहीं ऐसा नहीं। आप एक वैलिड ईमेल आईडी रखिए, वैलिड मतलब जो चलता हो, ठीक। फ़ोन नंबर भी जरूर डालिए, फ़ोन नंबर भी ऐसा फ़ोन नंबर जो चले, यानी कि आपके पास मैसेज आए, आपको कोई कॉल करे तो कॉल भी लगे, ऐसा नंबर डालना है। फिर है Registration नंबर। Registration नंबर क्या होता है, जो आपको ITI के द्वारा प्रोवाइड किया जाता है ना, आर आर करके कुछ लिखा होता है, आर लिखा होता है, बहुत सारे उसमें नंबर होते हैं, ठीक है। सो वो Registration नंबर आपको यहाँ पर लिखना है। फिर आपको ट्रेड सेलेक्ट करना है अपना, और अपना जेंडर सेलेक्ट करना है, और अपना स्टेट सेलेक्ट करना है, ठीक है। तो इस तरीके से आपको क्या करना है, सेलेक्ट करना है, ठीक। तो चलो देखते हैं आगे।
जैसे ही आप name, email ID, mobile number, registration number आप पुट कर देंगे, उसके बाद क्या आता है, सेलेक्ट ट्रेड। तो सेलेक्ट ट्रेड पे आप जाएंगे तो आपको कुछ ऐसे लिस्ट यहाँ पर शो होगा, जो भी आपका ट्रेड होगा आप उसे सेलेक्ट कर लें, ठीक है। उसको सेलेक्ट करने के बाद क्या होगा, आप अपना जेंडर सेलेक्ट कर लें, जिस भी जिस भी जेंडर से आप बिलोंग करते हैं उसे। फिर आप अपना स्टेट, जिस स्टेट से आप हैं यानी जिस राज्य में आप रहते हैं उस राज्य को क्या करें, यहाँ से सेलेक्ट करें। फिर उसके बाद आपके स्क्रीन पे कुछ इस तरीके से ये सारी चीजें दिखाई देगी, ठीक है। जो जो चीज, जो जो आपने इंफॉर्मेशन यहाँ पे लिखा होगा वो सारे इंफॉर्मेशन आपको दिखेगा और ये एक ऑप्शन ऐसे दिखेगा। तो आपको क्या करना है इसके बाद, इसके बाद आपको साइन अप पे क्लिक करना है। जैसे ही आप साइन अप पे क्लिक करेंगे वैसे ही आपको क्या दिखाई देगा, नेक्स्ट पेज दिखाई देगा, ठीक है। वो कुछ इस तरीके से रहेगा। इस पेज पे, ये पेज क्या है, तो ये एक पेज है जहां पर आपको वेरिफिकेशन कोड यहाँ पर लिखना है, ठीक है। अगर आपके फोन, कई कई लोगों के फोन में ये डायरेक्ट आ जाएगा अपने आप, कई लोगों के फोन में ये डायरेक्ट नहीं आएगा, तो वो क्या करेंगे, ठीक है। अब देखो मैंने क्यों कहा था कि वैलिड फोन नंबर डालना, क्योंकि आपका जो वेरिफिकेशन कोड है वो किस में आएगा, आपकी उसी फोन नंबर में आएगा जो फोन नंबर आपने आ, वहां पर लिखा होगा, ठीक है। और उसमें क्या आएगा, मैसेज के रूप में आएगा। कैसे आएगा, तो देखो कैसे आता है, ये कुछ ऐसे आता है, ठीक है। इस तरीके से ये मैसेज आएगा, जैसे यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, वेरीफाई ओटीपी is, ठीक है। तो ये ओटीपी लिखा हुआ है, ठीक है। सो ये ओटीपी यहाँ पर क्या करेंगे, इस ओटीपी को हम लोग यहाँ पर लिखेंगे, ठीक। इस वेरिफिकेशन कोड में हम लोग यहाँ पर लिखेंगे, ठीक है। आप लोग ये नंबर मत डालिएगा, जो आपके फोन में आएगा वो नंबर आप डालिएगा, ठीक है। क्लियर। जैसे ही आप यहाँ पे नंबर आपने डाला और वेरीफाई बटन पे आप क्लिक करोगे, वेरीफाई बटन पे क्लिक करोगे, वैसे ही क्या शो होगा आपको, ये वाला एक पेज आपका शो होगा, ठीक। इस पेज में देखो क्या क्या बातें लिखी हुई है। तो इस पेज में सबसे पहले लिखा हुआ है सेलेक्ट स्टेट। आप क्या करें, स्टेट सेलेक्ट करें। कौन सा स्टेट सेलेक्ट करना है, जिस स्टेट में आपका आईटीआई है, ठीक है। क्लियर है। जिस स्टेट से आप जो है आईटीआई पढ़ रहे हैं उस स्टेट को सेलेक्ट करें। जैसे आप मान लीजिए छत्तीसगढ़ से पढ़ रहे हैं तो आप छत्तीसगढ़ सेलेक्ट करें। फिर आप जिस जिले में पढ़ रहे हैं यानी आपका आईटीआई कौन से जिले में आता है, आप उस आईटीआई को सेलेक्ट करें, ठीक है। उस जिले को सेलेक्ट करें। फिर उस जिले में आपको क्या दिखाई देगा, ये वाला ऑप्शन। सारे जितने भी उस जिले में आईटीआई होंगे उन सारे आईटीआई का यहाँ पर नाम दिखा देगा। आप अपने आईटीआई का नाम को सेलेक्ट करें, जैसे ही आप ये आईटीआई का नाम सेलेक्ट करेंगे उसी आईटीआई का कोड, इसे आपको नहीं डालना है, वो अपने आप उस आईटीआई का नाम को क्या कर देगा, यहाँ पर शो कर देगा और उससे रिलेटेड कोड को यहाँ पर अपने आप वो ले लेगा। ठीक है, जैसे ही आपका ये कंप्लीट हो जाता है वैसे ही आपको कौन सा बटन क्लिक करना है, ये सबमिट बटन पे क्लिक करना है। Submit button, submit button click करते ही आपके स्क्रीन पे क्या होगा, आपके स्क्रीन पे कुछ ऐसा शो होगा। कैसा? ऐसा, देखो, ठीक है, कुछ ऐसा शो होगा। ठीक, ये आपका क्या है, डैशबोर्ड है। ठीक है, ये आपका क्या है, पर्सनल डैशबोर्ड है। ठीक है, इस डैशबोर्ड में ये आ, ये आपका पूरा का पूरा ये ऑप्शंस आपको दिखाई दे रहा है। ठीक है, अभी हम देखेंगे कि ऑप्शन क्या-क्या होते हैं। ठीक है, और साथ ही साथ ये आपको ये तीन लकीरें जो दिख रही होगी, ये मेनू जैसा है ना, यहाँ पर भी कुछ कुछ ऑप्शंस होते हैं। तो सबसे पहले हम इसे ही देख लेते हैं कि आखिर ये तीन लकीरों में क्या है। ठीक है, तो तीन लकीरें नहीं कहना चाहिए, इसे मेनू की तरह कहना चाहिए, है ना। ठीक है, तो चलो इसे क्लिक करते हैं। इसे मैंने क्लिक किया और ये जैसे ही मैंने क्लिक किया तो ये कुछ इस तरीके से आपका दिखाई देगा। ठीक है, तो यहाँ पर आपका जो है नाम होता है। ठीक है, मैं यहाँ पे नाम को अभी छुपा दिया हूँ, आपका नाम यहाँ पर लिखा हुआ होगा। आप चाहें तो अपना प्रोफाइल फोटो भी अपलोड कर सकते हैं, बढ़िया से एकदम ढासू वाली फोटो यहाँ पे आप लगाना अपनी। ठीक है, होम, होम जो है आपका, जो यही जो पेज होता है ये होम पेज होता है। प्रोफाइल, आप प्रोफाइल आप अपना देख सकते हैं। प्रोफाइल में आप अपना नाम वगैरह, नाम, नंबर, आपका डेट ऑफ बर्थ, जो भी चीज़ें आपको आपको एंट्री करना है आप यहाँ पर एंट्री कर सकते हैं। सेटिंग, सेटिंग्स मतलब कुछ कुछ चीज़ें जैसे कि आपको कलर वगैरह चेंज करना है, कुछ कुछ चीज़ें हैं। फिर है आपका सपोर्ट। सपोर्ट कहने का मतलब अगर आपको इस एप्लीकेशन में कोई भी डाउट होता है या कोई भी प्रॉब्लम होता है तो आप यहाँ से सपोर्ट से सपोर्ट ले सकते हैं। एंड लॉग आउट, सो मैंने पहले ही कहा आप सभी इंस्टाग्राम वाले बच्चे हैं तो आप सभी को ये लॉग आउट का मीनिंग तो पता ही होगा, है ना। इसका मतलब ये होता है कि आपको इस एप्लीकेशन से कहाँ जाना है, बाहर जाना है तो इस लॉग आउट पे क्लिक करेंगे। सो चलो देखते हैं। और अब जैसे ही ये लॉग आउट आपका हो जाता है, मतलब लॉग आउट एक ऑप्शन होता है, है ना। अब हम देखते हैं जो मेन स्क्रीन है, यानी मेन हमारे जो डैशबोर्ड है उसे देखते हैं। तो ये जो डैशबोर्ड है इसमें क्या है, ये सारे ऑप्शंस है ना। एक बार ऑप्शंस देख लो यहाँ पे, new test, repeat test, my performance, कुछ एनालिसिस, रिव्यू टेस्ट है ना, अटेंड शेड्यूल, एग्जाम्स, ठीक है। सो ये सारा चीज आपका क्या दिया हुआ है, ये ऑप्शन दिया हुआ है, ठीक। जनरली होता क्या है कि ITI में जो, जो ट्रेनर होते हैं वो क्या करते हैं, एग्जाम अपने एक आईडी जनरेट करके वो क्या करते हैं, एग्जाम कंडक्ट करवाते हैं, ठीक है। कंडक्ट करवाना मतलब एग्जाम लेना, ठीक है। कंफ्यूज नहीं होना ना कि क्या बोल दिए, कंडक्ट करवाना क्या होता है करके, तो इसका मतलब होता है एग्जाम लेते हैं, test लेते हैं। सो, अगर आपके टीचर्स क्या करते हैं, एग्जाम आईडी जनरेट करके आपका test लेते हैं, तो उस, उस test को कैसे दिलाते हैं सबसे पहले हम वो सीखेंगे, ठीक है। यानी पहले से निर्धारित कोई एग्जाम हो तो उससे कैसे अटेंड करते हैं उसे हम सीखते हैं पहले। तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले आप क्या किस पे क्लिक करो, इस ऑप्शन पे क्लिक करना, ठीक है, अटेंड शेड्यूल्ड scheduled exam, ठीक है, इस पे आप क्लिक करना। जैसे ही आप इस पे क्लिक करोगे वैसे ही क्या शो होगा, कुछ ऐसा शो होगा, ठीक है। इसमें अब आपको क्या करना है, जो भी आपके टीचर्स ने या ट्रेनर ने आपको जो एग्जाम आईडी प्रोवाइड करवाया होगा, आप यहाँ पर इसे लिखें, ठीक है। एग्जाम आईडी आप यहाँ पर लिखना और लिखने के बाद आप किस पे क्लिक करना, कंफर्म पे आप क्या करना, क्लिक करना। जैसे ही आप कंफर्म करेंगे वैसे ही क्या होगा, आप डायरेक्ट कहाँ पर पहुंच जाएंगे, आप जो है एग्जाम कैसे दिया जाता है वहां पर आप पहुंच जाएंगे, ठीक है, ठीक है। तो मैंने कहा कि आप जैसे ही सबमिट करेंगे, कंफर्म करेंगे, वैसे ही आप इस आगे वाले पेज पर पहुंच जाएंगे। तो ये वो पेज है, यहाँ पे आपको वो इंस्ट्रक्शंस बता रहा है कि आप जो होता है ना गाइडलाइन, ठीक है, आप वो गाइडलाइन का बिल्कुल पढ़िए, ये गाइडलाइन ही आपको दिखा रहा है, ठीक है। गाइडलाइन जैसे ही आपने इसे समझ लिया वैसे ही क्या कीजिए, आप ये स्टार्ट बटन पे क्लिक कर दीजिए। जैसे ही आप स्टार्ट बटन पे क्लिक करेंगे वैसे ही क्या होगा, आपका test स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। और ये जो test होगा कुछ इस तरीके से ये आपका test यहाँ पर शो होगा, ठीक। तो जो आपके टीचर्स ने यानी ट्रेनर ने जितने नंबर ऑफ क्वेश्चन सेलेक्ट किया होगा उतने नंबर ऑफ क्वेश्चन, तो जैसे यहाँ पे दिया है पचास क्वेश्चन का test हुआ है वो यहाँ, यहाँ पर, ठीक है। ये आपका क्वेश्चन है, हिंदी और इंग्लिश आपके दोनों में होता है ये, ठीक है। ये आपके ऑप्शंस हैं, ठीक है, ये चार आपके ऑप्शंस हैं, ठीक है। और ये जो नंबर ऑफ क्वेश्चन है, आप चाहें तो यहाँ से नंबर ऑफ क्वेश्चन में पहुंच सकते हैं, ठीक है। जिस पे भी आपको क्लिक करना हो आप उस नंबर उस उस क्वेश्चन नंबर पे आप क्या कर सकते हैं, पहुंच सकते हैं, ठीक। सो आपको जो भी, जैसे ये क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन का आपको कोई भी आंसर आपको देना हो, ठीक है, ए बी सी डी में आपको जो आंसर आपको सही लग रहा हो आप वो आप वो आंसर दो, और कौन से बटन पे क्लिक करना, आप नेक्स्ट बटन पे क्लिक करना, ठीक है।
सो, बहुत आसान है, क्वेश्चन पढ़ो, ऑप्शन जो भी पसंद आए उस पर क्लिक करो और नेक्स्ट बटन पे नेक्स्ट बटन पे क्लिक करो, ठीक है। तो देखो कैसे होता है, जैसे ही मैंने नेक्स्ट बटन पे क्लिक किया वैसे ही आपका क्या हो रहा है यहाँ, जैसे मैंने क्या किया बी ऑप्शन दे दिया, बी ऑप्शन दिया तो आपका तुरंत यहाँ पर ये हो गया। अब नेक्स्ट ऑप्शन, नेक्स्ट बटन पे ऐसे ही आप नेक्स्ट कर करके कहाँ तक पहुंच जाएंगे, पचास क्वेश्चन तक आप क्या करें पहुंच जाइए, ठीक है। जैसे ही आपको लग रहा है कि आप का क्वेश्चन कंप्लीट हो चुका है, आपका लग रहा है टेस्ट आपका कंप्लीटेड है, तो आप क्या करें उसके बाद सबमिट, कौन सा बटन, सबमिट बटन पे आप क्या कर दें, ये ऐसे क्लिक कर दें, ठीक है। सबमिट बटन पे क्लिक करोगे, जैसे ही आप सबमिट बटन पे क्लिक करोगे वैसे ही आपका क्या दिखा देगा, आपका रिजल्ट शो कर देगा, ठीक। तो जैसे अभी मैं क्या करता हूं, अभी मैं पचास तक तो नहीं जाता, ठीक है, पचास क्वेश्चंस तक जाऊंगा तो आप भी बोर हो जाओगे, है ना, बोलोगे कि पचास क्वेश्चंस कितना पढ़ेंगे हम लोग, ठीक। तो एक काम करते हैं, मैं यहाँ पर एक ही क्वेश्चंस पे क्या करता हूँ, एक क्वेश्चन करके सबमिट कर देता हूँ, देखते हैं क्या होता है। जैसे ही मैं एक ही क्वेश्चन सॉल्व किया और सबमिट कर दिया, वैसे ही मुझे यहाँ पर इसका रिजल्ट यहाँ पे दिखा देगा, ठीक है। अब जितने क्वेश्चन आपने बनाया होगा उसका रिजल्ट दिखा देगा। जैसे यहाँ पे रिजल्ट आपका नाम होगा, यहाँ पे पहले ही बता देता हूँ, यहाँ पे नाम होगा और ये यहाँ पे मार्क्स, मैंने एक मार्क स्कोर किया, ठीक है, एक ही क्वेश्चन बनाया लेकिन सही क्वेश्चन बनाया, देखा ये होता है। और इसका परसेंट भी बता दिया, टू परसेंट मुझे मिला है, ठीक है, एक क्वेश्चन के एक क्वेश्चन के ऊपर दो नंबर। और आप चाहे तो यहाँ पे रिट्राई कर सकते हैं, आप व्यू भी कर सकते हैं आंसर को, मेन स्क्रीन पे भी जा सकते हैं, ठीक है। तो ये होता है, इस तरीके से हम लोग क्या करते हैं, रिजल्ट देख सकते हैं और जो शेड्यूल्ड एग्जाम है उसे हम दिला सकते हैं, ठीक, क्लियर है। सो थैंक यू इतना वक्त देने के लिए, और आई होप आप सभी को ये समझ में आया होगा कि NIMI Application से Registration kaise kiya jata hai और साथ ही साथ शेड्यूल्ड एग्जाम को हम लोग कैसे दिला सकते हैं, ठीक है। So thank you and next video में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि कैसे हम लोग इसमें एक नया टेस्ट दे सकते हैं जो कि शेड्यूल्ड ना हो, ठीक है। सो नेक्स्ट वीडियो में हम उसके बारे में चर्चा करेंगे। So good luck, bye.